नमस्कार मित्रो आजना आपणा वर्चुल क्रासरूम ट्रेनिंग सेशन मा आप सवनू हार्दिक स्वागत छे आजे आपणे आईटी आई ट्रेनिंग सेंटर नी अंदर चालता वायरमेंट रेड नी अंतर गत ओल्टरनेटर नू सिंक्रोनाईजेसन नू जे चैप्टर छे ए लेसन विचे विगतवार माहीती छे ए मेडवी सु। अल्टरनेटर नू उप्योग आपणे विद्यूत प्रवा पूर्टा प्रवाणमा आपणे पूरो पडी रिये एना माटे आपने करिये छे आजे आपने ओल्टरनेटर नू सिंक्रोनाईजेसन सुछे एक केवी रिते थाये छे एना माटे आपने कई-कई रितो वापरिये छी ए बधावी से माहीती मेडवी सु एनी सरुवात आपने आजना पावरपॉंट नू जे प्रेजन्टेशन छे एना थी करी सु आजना लेशन मां आपने सुसु भण सु तो सौथी पेला एनी प्रात्मिक माहीती पची एना पची आपने ए सिस्टम जे छे के ओल्टरनेटर ने सिंक्रोनाईजेसन सुसा माटे करवी पड़े तो एना अंतरगत माहीती मेडवी सु ए ओल्टरनेटर ने पैरललल मां एटले के ओल्टरनेटर ने आपने कई-कई पद्धती ए थी सिंक्रोनाईजेसन करी शक्ये छी एना उप्योगों कया-कया छे एना एडबांटेजिस के ओल्टरनेटर ने पैरललल मां जुड़िये तो एना थी आपने कया-कया फाइदा थाई छे आने छेले आखा जे लेश प्रवा नी जरूर होई त्या एक करता वधारे ऊल्टरनेटर ने पैरललल मां जुड़िये तो एना थी आपने सु थाई-फाई-दो थाई छे तो ऑन इंट्रोप्टेड कंटिनियोस पावर सप्लाई मोडे छे ए पावर सप्लाई मां क्यारे भंगाण न थी पड़तू, सतत आपने पावर सप्लाई छे ये मेडवी सकीए छे, क्यारे कोई एका दो पावर प्लांट बंध थाए के जेते ओल्टरनेटर नो लोड बंध थाए, तो ए लोड ने आपने बीजा ओल्टरनेटर उपर सिफ्ट करी दईये, अने एना तो न थी आपनने जे पावर प्लाई चे ये मेडवी सकीए छे एक करता वधार ऑल्टरनेटर छे, एने आपने प्लांट बंध थाए लोड प्लाज थाए लोड छे तो सौथी पहलाज आपने वात थाई के अल्टरनेटर छे एने पैरलल मां जोड़िये तो एक अल्टरनेटर नो लोड आपने बीजाव अल्टरनेटर उपर सिफ्ट करी शकीए एटले आपने अनिंट्रप्टेड कंटिनियूस पावर सप्लाई छे ये मेडवी सकीए पावर स एने आपने बीजाव अल्टरनेटर ने एनी साथे पैरलल मां जोड़िये ए ओल्टरनेटर द्वारा वधाराना लोड ने तमे सप्लाई छे ये पूरो पाड़ी सको छो प्रोवाइड इंक्रीज द ओवरोल एफिसियंसी एटले ओल्टरनेटर नी जे कूल कारिक्षमता छे ए ओरोल एफिसियंसी एनी पूरे-पूरी कारिक्षमता छे ए आपने मेडवी सकीए छे जो एकज ओल्टरनेटर ने तमे सरुआतमा लोड ओछो होय त्यारे ओछा लोड उपर चलाओ तो एनी एफिसियंसी आपने ओछी मड़े छे पन जो आपने एने फूल लोड उपर काम चीचलाओ तुछ आपने ओल्टरनेटर नी पूरे-पूरी एफिसियंसी उपर एनो लोडनी एफिसियंसी छे ए वधारी सकीए छे चीए फॉर रिडियूस पर उनीट जणरेटिंग कोस्ट एटले आपने जे ओल्टरनेटर नी पर उनीट एनी कोस्ट एनी सरुबात नी जे किम्मत चे एक किम्मत नी अंदर पन घटाडू करी शक्किये छी ए एनो फाइदो चे एके ओल्टरनेटरने पेरलल माँ जुडवा थी जे वधार वधू अल्टरनेटर आपने वापरिये तो एउ थाये के खर्च वदी जै पन बे एक करता वधारे अल्टरनेटर ने जहारे आपने पैरलल मा जोड़ सु तो एनी जे एफिसियंसी आपने वधारे मड़े छे एटले ए हिसाबे थी आपने जे जनरेटिंग कोस्ट छे एक काईल थी जे आल्टरनेटर ने अन्दर आर्मेचा नी जे कोईल छे ए सोट था जवानी शक्यता रह चे अने एना थी ओल्टरनेटर ने नुक्षान पन थाय चे तो आउ न थाय एना माटे आपने आज जे चार सर्तों छे ए चारे चार सर्तों नू पालन करवू खुबज जरुरी छे एमा जे ओल्टरनेटर पहले थी न जे चालू छे के जे पावर ग्रीड नी साथे जुडाएलू छे एने आपने रणिंग ओल्टरनेटर केसू अने बीजू ओल्टरनेटर के जे आपने पैरलल माँ एनी साथे जुडवानू छे एने आपने इनकमिंग ओल्टरनेटर कहिए छ तो running alternator अने incoming alternator छे ए बन्ने नी आजे चारे चार सर्तोनु पालन बन्ने करे त्यारे जापणे एनू synchronization छे ए चालू करसू तो सौथी पहली जे सरत छे ए के धो alternator cell है उधा same frequency मतलब के बन्ने alternator छे एनी frequency छे बन्ने alternator नी सर्खी रेवी जुई है जो एक alternator नी frequency running alternator नी incoming alternator ना frequency साथे match न थती होय तो frequency regulator नी मदद थी एनी frequency छे एने आपने सेट करीने बन्ने नी frequency सेट थाई जाए एक सर्खी थाई जा पचीज ए alternator छे एनी synchronizing switch चालू करीने incoming alternator छे एने आपने running alternator नी साथे जोडी सकिये बीजी सरत छे तो alternator cell है उधा same alternator induced voltage एटले के बन्ने alternator छे एना voltage छे ए सर्खा हो आजुई एक alternator ना voltage सर्खा होय और बीजाना सर्खा ना होय तो voltage regulator नी मदद थी जे alternator ना voltage नी अंदर वदगड छे एनी मदद थी एने adjust करीने पची synchronization switch छे ए चालू करवी त्रीजी आपनी सरत छे किदो alternator cell है उधा same phase sequence बन्ने नो phase sequence छे ए सर्खोर हो जोई एटले कि एक alternator छे ए maximum 9 डिगरी उपर काम करतु होई एज समय बीजू alternator पर maximum 9 डिगरी उपर जो एक 9 डिगरी पर हो याने बीजू 0 डिगरी उपर होई phase difference मां तफावत होई अथवा बन्ने वच्चे phase difference 90 डिगरी के 180 डिगरी नो होई तो ए आपने चलावी शेक किये ने तो एना माटे आपने बन्ने नी phase sequence सर्खी करवे पड़े बेई महत्तम उपर बेई 21 साथे महत्तम किम्मत उपर पहुँ इतले बन्ने नी phase sequence सर्खी होई त्यारेज आपने औल्टरनेटर छे एने चालू करजू छेले धा औल्टरनेटर वल्टेज इस सेल बी इन फेज मतलब बेई औल्टरनेटर छे एनो phase छे ए सर्खोरे ओ जोई बन्ने ना phase difference 0 आओ जोई त्रीजी सरत माँ जे आपने बात करी क आपने चालूल्टरनेटर नी phase sequence जो ए औल्टरनेटर नी phase sequence सर्खी ना होए तो सूथ असे के यहना थी एक पाल्टरनेटर सीधू फर से अने बीजू अल्टरनेटर छे उल्टू फर से तो एवे वक्ते आपने आपनाचे त्रौन phase छे आरवाई बी एमान थी कोई पाण बे फेज ना छेडा तमे उल्टाव सो तो बन्ने नी फेज सिक्वंस चे सर्खी थाई जासे एकले एना थी बेफ उल्टरनेटर एकच दिसा नी अंदर फर्से अनि ए समय आपने एनी उल्टरनेटर नी सिंक्रोनाईजेशन स्वीच चे एने आपने चालू करवानी चे तो आपनी चार सरतो छे के जेनू आपने पूरे-पूरू पालन छे एक करवानू छे हवे मैथडो सिंक्रोनाईजेशन करवा माटे आपने पांच प्रकारनी रितोनों उपियो करिये छी ए जे पांच मैथड छे एनी अंदर जे आ पहली त्रण मैथड छे डार्क लेंप मैथड ब्रा प्राइट लेंब मैथड ए सरुवात नी त्राण मैथड नों उपियो हालना समय नी अंदर बहुच उच्छो थाए छे केम के ए त्राणे रितों छे एनी मदद थी आपने पूरे-पूरो ए अंदाज उपर थी आपने काम करिये छी पूरे-पूरो आपने खबर न थी अप पर नीचे नी जे बन्ने मेथडों छे सिंक्रोस्कॉप मेथड आने कॉम्पिटराइजद सिंक्रोस्कॉप मेथड छे ए बन्ने मेथड नों उपियोग आपने आजना जमानानी अंदर वधारे करिये छे के जे नाना पावर प्लाइंट हो ए तो एनी अंदर आजे कॉम्पि डार्क लेंब पने 2, ब्राइट लेंब मेथड, सिंक्रोस्कोप मेथड, अने कम्पिटराइज सिंक्रोस्कोप मेथड, ए पाचे-पाच मेथड छे, एनो आकरूती नी साथे केवी रिते काम करें छे, एना विशे माहीती मेड़े वानी छे, साथी पेली छे, डार्क लेंब मेथड, ए डार्क लेंब मेथड नियंद, अपने आपनने बतावेलू छे, के टू लोड सरकीटे उलखेलू छे, ए आर, वाई, अने, बी, आ त्राण जे आपना मेन ग्रीट छे, एनी साथे, जे आपनू आ जीटू जनरेटर छे, ए आपनू जनरेटर छे, अने जे आ जीवन जनरेटर छे, ए इनकमिंग जनरेटर, एटले के आपने आ जीवन जनरेटर ने, आ जीटू जनरेटर छे, एनी साथे पैरलल मा जोडवानू छे, तो आ जीवन अने जीटू, ए बनने ओल्टरनेटर मा, आपने जे आगर चार सर्तों जोई, ए चारे चार सर्तों नू आपने पालन करवानू छे तो एना माटे आज डार्क लेंप मेथड छे एमा आपने आ त्राण लेंप लिधा छे अने त्राण त्राण लेंप ने एकज फेज नी सिरीज मा जोडेला छे बी टू बी वाई टू वाई अने आर टू आर हवे एज समय जे आ त्रणे त्रण आपना लेंप छे ए समपूर्ण पणे एक समय जियारे बंद ठाए त्यारे आपने आज ए ओल्टरनेटर नी अंदर आपने वच्चे जे टीपी स्वीच आपने ली छे ट्रिपल पोल स्वीच ए स्वीच ने आपने ओन करी सु अने त्यारे आज इवन वल्टरनेटर छे ए जीटू नी साथे पैरलेल मा जोड़ाई जासे मतलब के एनू सिंक्रोनाइजेसन छे थाई जासे पन जो ए सिंक्रोनाइजेसन एनू बराबर ना होई तो एना माटे आपने जो उपड़ से के त्रणे त्रणे लेंब एक साथे क्यारे डार्क थाई छे जो ए डार्क न थाई तो एमा केवी केवी पोजिशन बताव से तो सवती पहलू छे के जो आ त्रणे लेंब छे ए चालू बन थता होई मतलब के डिम फुल थता होई एकी साथे डार्क न थता होई पन डिम फुल तो एनो मतलब सुचे के ए जे जीवन जनरेटर छे ए जीवन जनरेटर नी जे फ्रिक्वंसी छे ए आ जीटू जनरेटर नी साथे मैच नथी थती तो पहला आपने एनी जे स्पीड छे एने एड़्जस करवानी एटले स्पीड एड़्जस करवा थी बन्ने नी फ्रिक्वंसी साइट थाई तो आ त्रणे लैंप छे डीम थाई जाई पछी ए डीम थाई जाई एना पछी बीजो प्रोब्लेम चालतो होए मतलब के लैंप ना चालू बंध नथी थता पौन वाराफर्ती ये चालू बंध थाए छे पेला एल बन चालू थयो पची एल टू चालू थाए पची एल थरी चालू थाए एम क्रॉमस अथवा आडी ओडी रीते ये चालू बंध थता होए तो एनो मतलब सुछे के जे आ जीवन जनरेटर पड़े तो जे आपणा आ जनरेटर आ शाथ आपणा या त्रहन चेडा जे जोडल ला चे त्रहन फेज न वार आई बी तो ए जनरेटर आ या याँ यान बी य त्रहन उमाथे कोई पन 2 चेडा है अपणा उल्टा भी नाखिये तो आ जीवन जनरेटर नी छे फेज सिक्वंस छे ए जेटू जनरेटर जेवी थाई जासे एटले येनी साथे मैच थाई जासे आने ए समये त्रणे जे लेंप छे एकदम डिम अथवा तो बंद थाई जासे तो ए समये आपने आजे टीपी स्वीज छे आपने जोडे लाँ जे ए एनने चालू कर जू बची इत्री जुप प्रोब्लेम चे के ल CAT ना जे आतरंे लैंप आपने जोडे लाँ छे तो ए त्रने लैंप डीम सर्केश तो डीम शडगे चे एन्नो मतलब के आ जीवन जे आपने जनरेटर छे आने जीटू जनरेटर छे तो ये बनने ना voltage चे, ये शर्का न थी, तो voltage शर्का करवा मांटे आपणे शुक करवानू, तो आजीवन जर्णरेटर नी साथ χे, voltage रेगूलेटर जोडेलू है चे, तो ये voltage रेगूलेटर नी एडजेस्ट करवानू, आज तो आत्रोने जे लेंप आपने जोडेला छे, ये जिहां क्या सुधी एड़्जस करवानू तो जिहां सुधी एड़्जस करवानू तो जिहां सुधी एड़्जस करवानू तो जिहां सुधी एड़्जस करवानू अने पछी आज अपनी TP स्वीच छे सिंक्रोनाइजेशन स्वीच छे एने आपने आपने ओन करवानी एटले आ जीवन अने जीटू ए बनने ओल्टरनेटर आपणा सर्खा थाई जासे हवे आज ए आपनी डार्क लेंप मेथड छे ए डार्क लेंप मेथड नो गेर फाइद हो सुछे तो आपने नक्की नथी करी शकता के क्यारे त्रोणी लेंप एक सर्खा डीम थाई छे तो ए समय वल्टेज हसे के के त्यारे बनी सके के वल्टेज छे एनी अंदर तफावत होए पन आपने पूरे-पूरो ख्याल ना आवे के आ वल्टेज छे सर्खा छे के नी तो एटला माटे थाई ने आपने आजे डार्क लेंप मेथड छे एनो बव उप्योग नथी करता एना पछी नी बीजी आपनी मेथड छे ब्राइट लेंप मेथड ब्राइट लेंप मेथड ब्राइट लेंप मेथड नी अंदर आपने डार्क लेंप मेथड नी अंदर आपने सू फरक करेलो छे तो जे आपनी डार्क लेंप मेथड हती एमा आपने जे लेंप ना जोड़का जोडेल ए लेंप ना जोड़का छे एकज फेज नी साथे जोड़ेला हता मतलब के B2 B days, Y2 Y days अने R2 R days ज्यारे अहियां आपने सु करेलू छे तो जे आपनु आ वल्टरनेटर 1 छे ए रनिंग वल्टरनेटर छे अने आपनु वल्टरनेटर बिजू छे ए आपनु इनकमिंग वल्टर खेलरना फेज नी साथे आपना लेंप नो एक छेडओ और बिजो छेडओ लेंप साथे जोड़ेलु छे मतलब के cross मा connection करेलू छे, lanp आपनो è L3 औने L2 एनू आपने क्रोस मा कनिक्षन करेलू छे अने L1 लेंप छे ए रेड लेंप नी साथेज जे आपनो R2, R, Days to R छे एनी साथेज आपने एककज लाइन नी अंदर ए लेंप छे एनने जोडेलो छे डार्क लेंप नी अंदर जेते फेज हतो एनी साथेज आपने लेंप जोडता था जे आरे अहियां छे तो L2 औने L3 एटले के कोईपण बे जे लेंप छे एनने कोईपण बे फेज नी साथे क्रोस मार जोडेलो छे एटलो तखा आच छे हवे अहियां आपने जे आनी साथे जे आ टीपी स्वीच जोडेली होए ट्रिपल पोल आयान क्लेड स्वीच तो ए आयान क्लेड स्वीच ने क्या रे चालू करी सो तो नाम एननू ब्राइटलेव मेथड छे एनो मतलग के त्रोणे लेंप एक साथे जे आरे फूल प्रकासित थाए त्यारे जे आपने आपने आएसी टीपी स्वीच छे एने चालू करी सो हवे अहियां पन जो आपने लेंप एना जोडेला छे आपने सपलाई चालू होए तो ए समय दरम्यान जो त्रोणे त्रोणे लेंप एक साथे फूल प्रकासित न थता होए तो जेम आपने डार्क लेंब मेथन ने अंदर वाद करेली हती के लेंप छे डिम फूल सडगे वारा फर्ती चालू बंद थाए तो ए माटे जहरे आपने वाद करेली के जो लेंप छे ए पूरे पूरा प्रकासित न थाए तो ए जे एना माटे कई सरतनू पालन करवानू जो ए डिम सडगे तो एना माटे नू सुकारण छे सेम एज वस्तू अईयां पण छे के जो लेंप ना जोड़कास छे ए एकी साथे चालू बंद थाए तो अनो मतलब छे के वल्टनेटर छे ए बीजा वल्टनेटर नी स्पीड ने एजसक और एना वल्टनेटर एक नम्बर नो जे वल्टनानी चे एना ट्लीश प्रीड उपराने रन्निंग करा वानू तो एवा करवाथी त्रणए लेंब छे एक साथे फूल prakसित था हवे बीजी आपनी उसरत छे के जो त्रणए लेंब प्रकासित ना थता होए है मतले एक लेंब चालू थाए बिजुलेम चालू नथी थतो तो ए एनो फेज सिक्वंस छे अलग बतावे छे के उल्टो दर्सावे छे तो एवा समय आपने सू करसू के जे आपना आ अल्टरनेटर नो आ जे ब्लिव आपनो फेज छे रेड फेज छे अने यलो फेज छे तो ए त्रण फेज माती कोई पन बे फेज ना छेडा छे एने उल्टावी नाकवाना के रेड छे एने ब्लिव नी साथे जोडी दियो अने ब्लिव छे एने रेड नी साथे जोडी दियो तो एनी फेज सिक्वंस छे ए शर्की थे जासे अने ए समय आ त्रणे त्रण जी लेंब छे ए फुल प्रकासित थ आपनी जया ICTP स्वीच छे एने आपने ओपरेट कर सू एने चालू कर सू एटले वल्टरनेटर एक नी साथे बीजा नंबर नू आपनू जे वल्टरनेटर छे ए सिंक्रोनाइस थाई गेलू गणा से हवी त्री जू छे के जो त्रणे लेंप डिम सड़कता होए के त्रणे त्रणे लेंप नू प्रकासित छे एक साथे डिम थाई छे फूल प्रकासित नथी थतो तो एनू मतलब के वल्टरनेज छे बीजा नंबर नू वल्टरनेटर एना जे वल्टरनेज छे ए पेला नंबर आअल्ट्रनेटरना वल्टेज नी मैं थता न थी कि अन्हें आपणा डारक लेंप मं OF यह साथ आपने अ अनि ए समय थान यहाले लेंप टो आ हैस्य फुलव प्रकासी था था यह तो आपणे ग। आल्टरनेटर नी जे सिंक्रोनाइजेसन नी स्वीच छे यहने आपने चालू करसू एटले ओल्टरनेटर एक अने ओल्टरनेटर बे बन्ने नी फरवानी दिशा सेम थासे बे नी फ्रिक्वंसी सर्खी छे वल्टेज सर्का छे आप बदीस चारे चार सर्तो नू पालन क्या समहिं एक से एक लुदीशे तो यह आकड़े ओल्टरनेटर बिल्टरने prawकंत। इटले आ लेंप जे आपनों पूर्ण प्रकासित लेंप नी मेथड छे एनों उप्योग पन आपने बहु उच्छो करिये ची बच्छी आपनी 3G मेथड छे वन डार्क टू ब्राइट लेंप मेथड एटले के एक लेंप आपनों डीम सडगे आने बिजाबे लेंप छे ये फूल प्रकासित थाए तो ए आपनी मेथड छे एनी अंदर आपने सिंक्रोनाइजेशन स्वीच क्यारे चालू करवानी छे तो ज्यारे आपनी आपनी आप बी जे बी टू बी डेज नी साथ हे आपने जे लेंप ना जोडकू जोडेलू छे ए लेंप छे आपनों डीम थाए अने आ वाई अने आर ए जे फेज नी वच्चे आपने लैंप ना जोड़का जोड़ेला छे ए लैंप ना जोड़का छे ए फूल प्रकासेत थाए त्यारे आपने आनू सिंक्रोनाईजेसन छे चालू करचू हवे अईना सर्किट डायग्राम माँ और आगणना सर्किट डायग्राम माँ कोई तफावत छे ने फक्त एक तफावत छे एसु के त्यां आपने B और आ जे बने फेज छे बी औने आर फेज एनी साथे लैंपनु क्रोस कनिक्षन करेलू अने यहां आपने वाई अने आर जे फेज छे एनी साथे आपने लैंपनु क्रोस कनिक्षन करेलू छे अई या आपने B2, Bडेज छे, A नी साथे एक लेंपनों जोड़कू जोड़ेलू छे, अने आजे B2 लेंपना जोड़का छे, एमा Y नी साथे आपने Rडेज जोड़ेलो छे, अने R नी साथे Yडेज जोड़ेलो छे, मतलब के A लेंप अने आ बीजू लेंपनों जोड़कू, यह बन्ने नीनिंए आपणे, क्रोस म जोडेले ले ऐँ शेयें, यह वज आपने, ब्रास स्वीच छे ये चालू करवानी छे हवे अहीं हा पण आपणे जे मागण नी बनने रितोमा जो यू के लैंप फूल प्रकासित नथी थता डीम थाई छे पची एनी जे लैंप वारा फरती चालू बन थता होय तो एनी फ्रिक्वंसी छे ये सर्खी नथी तो ए समय आपणे एनी फ्रिक्वंसी छे ये ये शर्खी थाई जासे फेज सिक्वंस त्रणे नो सर्खो रागसू तो आ चारे चार सर्तो पालन था है पची आपणे जे आपणे या आईसी टीपी स्वीच छे एनी आपणे चालू करीने पेला नमबनुँचे आपनुग ओल्टरेटर छे एनी साथे बीजा नमबनुँग ओल्टरेटर सिंक्रोणाइज थायेलू गढासे अन् Sonny ए समयदर म्यां एनी सिंक्रोणाइजेशनसान नी स्वीच छे ये ant предлож आपणे ओप्रेट करशू जो यहां आपणने बतावेलू छे आ सिंक्रोस्कोप छे बार थी आप प्रमाणेनू देखाई छे एनी अंदर एक बाजु स्लो अने बीजी बाजु फास्ट एव लखेलू छे अने वच्चे एक एरो आपेलू छे अने बाजु नी जे आपणी आकरूती छे ए अपचे एस स्लीपरिंग इंडक्षन मोटर जेवज एनू बांद काम होय छे एनू बंधाराण एना जेवज होय छे एनी अन्दर एक स्टेटर वाइंडिंग होय छे जे आप बार नी साइडे बतावेलू छे यहां जो लखेलू छे स्टेटर तो एस स्टेटर आपने कोनी साथे जोड़वानू छे तो जे आपनी मेन बसबार होय एनी साथे स्टेटर वाइंडिंग ने जोड़वानू अन्ने अंदर नी साइडे जे आपनने वाइंडिंग आपेलू छे ए आपनू रोटर वाइंडिंग छे तो ए रोटर वाइंडिंग ने आपने जे यह बन्ने ओल्टरनेटर नी फ्रिक्वनसी छे ए सैम थासे、 तो लिया आंपने जिया-पोंटर आपेलो छे — जिया सुदी आ वच्चे नू आपनो जे ए रो छे, त्याँ उपर स्थीर न थाई तो त्या सुधी जे आपनू incoming alternator के जे ए alternator ने आपने parallel मा जुड़वानू छे तो ए alternator नी frequency आपने set करवानी छे तो एनी speed आपने क्या सुधी adjust करशू तो ज्या सुधी आ जे एनो pointer छे या वच्चे नी स्थिती उपर न आवे त्या सुधी incoming alternator नी frequency छे एने set करवा माटे एनी speed ने adjust करवानी जे फिल्ड रेगुलेटर एनी साथ है आपने जोडेलू होए एने फेरो वाथी एनी speed छे एमा आपने वधारो भटाडो करी शकी है ले speed माँ वधगट करी ने आ पोईंटर ने आपने मच्चे नी जे main स्थिती छे त्या आपने लए आवानू छे ए जे रे पोईंटर वच्चे ना एरा उपर स्थीर थाय त्यारे आपने सु समझवानू के बनने alternator छे एनी frequency छे ये सेम छे अने ए समय आपने एनी phase sequence नी माटे नी जे ICTP स्वीच राखेली छे synchronization स्वीच ए सिंक्रोनाईजेशन स्वीच ने चालू गरवानू सिंक्रोस्कोप थी आपने फाइदोसू थाय छे के सिंक्रोस्कोप नी मदत थी आपने एक्क्यूरेट मतलब सोयसोट का आपने पुरे-पुरी खात्री मड़े छे के बनने alternator नी frequency छे ये सेम छे कोई बनने alternator नी speed छे ए सर्खी छे एनो phase sequence सर्खो छे ए बद्दी माही ती आपने पुरे-पुरी रीते मड़ी रिये छे एटले आपने सिंक्रोस्कोप नी मेथड थी वधारे सारी रीते औल्टरनेटर नू सिंक्रोनाइजेसन छे एकरी शक्ये छे एटले जहारे पॉइंटर आपनू वच्चे नी स्थिती उपर एटले के आ जे चीरो पोजिसन अई या बता वेली छे एना उपर आवे त्यारे सिंक्रोनाइजेसन नी स्वीच छे ए चालू करवानी अने ए समयी बन्ने उल्टरनेटर छे एनी फ्रिक्वंसी छे ये सरकी असे सिंक्रोसकोप ने आपने जे आपनी उल्टरनेटर नो सरकीट डायग्राम छे एनी साथे के वी रिते जोड़गू तो ए पन आपना इया सरकीट डायग्राम नी मदत्ती समझावेलू छे तो जो अहीं आपनू आ रणिंग उल्टर नेटर छे एने आ आपणु 응 daring back आनी साथा आपणू आजे उपर ना 3 जे बस टे ए मेंन बस बार छे अने आ 2 जे बस टे आपण आपेला चे अईया लखे लुचे ओक्जिलरी बस बार एने आपणा temporary बस बार छे एनी मदद्थी आपनु आजे सिंक्रोस्कॉप छे, ए सिंक्रोस्कॉप ने आपने इंकमिंग गल्टरनेटर नी साथे जोडेलू छे, जे रोटर वाइंडिंग छे, एने आपने आजे ओक्जिलरी बसबार छे, एनी साथे जोडेला छे, अने अहिया जे पिटी लखेलू छे, एनो मतलब छे पोटेंसियल ट्रांस्फोर्मर ए पोटेंसियल ट्रांस्फोर्मर द्वारा आपने मेन जे आपनु जे सिंक्रोस्कोप छे एने आपने आउक्जलरी बसबार नी साथे जोडिये छी सेम एवी जरीते जे आपनु आ स्टेटर वाइंडिंग छे इस टेटर वाइंडिंग ने पन पोटेंशियल ट्रांसफोर्मर द्वारा आज ये आपनू में बस बार छे एनी साथे आपने जोडेलो छे हवे आनी साथे आपना इनकमिंग ओल्टरनेटर ए बन्ने नी साथे वल्टेज नी अंदर जे फ्लक्चुेशन थतू असे स्पीड नी अंदर जे फेरफार थतू असे तो एना आधारे आपने आगड किदू हैं के सिंक्रोस्कोप नो जे एरो छे एनो जे पॉइंटर छे एसल अथवा तो फास्ट एना उपर जसे अवे एउँ जियारे थाए त्यारे आपने आजे आपनू ओल्टरनेटर छे एनी स्पीड आपने एडजेस करवानी अने जियां सुधी पॉइंटर नेनू जीरो उपर ना आवे त्यां सुधी एनी स्पीड ने एडजेस करवानी अने जेव जीरो उपर आवे तो ए समय आपनी जे आ ट्रिपल पोल आयन क्लेड स्वीच छे एने आपने ओन करी देवानी तो ए समय आपनु इनकमिंग ओल्टरनेटर अन्ने आ रनिंग ओल्टरनेटर ए बन्ने ना वल्टेज, फ्रिक्वन्सी, फेज सिक्वन्स ए सर्खुव असे तो ए समय आपने पर्लेल उपरेसन छे ए आपने याने करी शक्ये मतलब कि एनू सिंख्रोनाइजेशन चे ए करी शक्षू तो मिथ्रो आज ए ओल्टरनेटर नू सिंक्रोनाइजेशन नी जे चार में थड़ जोए तो अहिया में एक इन्दस्ट्री नी अंदर के पावर प् अंदर काई चेक स्वंन अंदर अपना जेए अलग अलग जए अपना सब स्टिस्टेशन होइ। कर यकशी स्ट ये हैं तो ये लोड नी अंदर वद आुखे घंटाडंग थतो हैं तो ए प्राह्णं अपनने जरूरियात प्रमाणे ऑल्टरनेटर ने पैरलल मा जोडी ने लोड ने सपलाई छे ये पूरो पाड़ी सकिये छे पची इंडस्ट्रीज नी अंदर पन ऑल्टरनेटर छे येनु पैरलल मा जोडान थतु है लोड नी वहेंचनी माटे किटलो लोड छे औने किटला लोड नी साथे ओल्टरनेटर तमारे पैरलल मा जोडवाना छे मतलब के लोड नी जरूरियत प्रमाणे तो में ओल्टरनेटर चे ऐने परलल मां जोडे ने लोड प्रमाणे तो में एनी पासे थी काम चे आपने लई सकिये छी इंडस्ट्री नी अंदर औने पावर प्लांट नी अंदर बिजो फाइडोसु थासे के जहारे आपणे औल्टरनेटर ने पारलल मा जोडिये चीए तो कोई एक प्लांटनी अंदर कैी फोल्ट थायो तो ए प्लांटनों लोड छे एने आपने बीजा ओल्टरनेटर उपर सिफ्ट करी दईए तो ए जेते प्लांट छे एनू काम आपनू बंद रेतू नथी मतलब के आपने सतत कंटिनियूस पावर सपलाई छे ये मेडवी सकीए छी एना फाइदा के ओल्टरनेटर छे एने आपने पैरलल मां जुडिये छीए तो पैरलल मां जुडवा थी आपनने कया कया फाइदा थाई छे तो सवथी पेलो फाइदो छे लोड सेरिंग मतलब के आपने लोड नी वहेंचनी छे करी शकीए छीए जेते ओल्टरनेटर नी एफिसेंसी जे प्रमाणे नी होई यानी कारेक्षमता जे प्रमाणे नी छे तो ए लोड नी एनी कैपेसिटी जे ओल्टरनेटर नी कैपेसिटी प्रमाणे तमे एनी साथे लोड नी वहेंचनी छे ए करी शकीए जे एनी एफिसेंसी छे ए आपने वधारी शकीए छीए मतलब के लोड़नी जे कारेक्षम्ता छे एक कारेक्षम्ता आपने मैक्सीमम मडेचे अपने आगडवाद थै यहती के ऑल्टरनेटर होए तो एनी साथे जो ओछा लोड़ उपर एक ऑल्टरनेटर उपर आपने काम करिये तो एनी efficiency चे ओची होये छे अने जो एज ओल्टरनेटर उपर आपने एनी साथे एनी capacity प्रमाणे नो full load जोड़िये अने एनी जो एपने efficiency जोईए तो एनी efficiency आपने full load उपर maximum मड़े छे तो एटला माटे थाईने पन ऑल्टरनेटर ने आपने पैरलल माँ जोड़िये छे पची reduce losses तो ऑल्टरनेटर ने आपने पैरलल माँ जोड़िये तो एना थी आपना जे power plant नी अंदर पावर नी अंदर जे बगाड थाई छे जे loss थाई चे एने आपने घटाडी सकीए copper loss friction losses थाई छे तो आ बधा loss ने आपने उच्छा करी सकीए छे अने पूरे पूरव पावर छे एना उपयोग आपने करी सकीए छे एना पची easy to operate मतलब के जे एनू operation छे के जे आल्टरनेटर ने आपने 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 आपरेट करीए छे ए आपना माटे सेहलू छे के एक maintenance करवू छे के अमुक अमुक समय आपने आपने आल्टरनेटर ना दर एक जे आपना इलेट्रिकल नी अंदर मसीनों यूज थाए छे तो ये बदा आज मसीनरी नी आपने थोड़ा थोड़ा समय ना आंतर है एना maintenance ना सेडूल प्रमाणे एनू maintenance थतु है तो maintenance वक्ते आपने ए ओल्टरनेटर नो जे लोड छे एनने तम्हें बीजा ओल्टरनेटर उपर सीफ्ट करी ने एनू maintenance शरड ताथी करी सको छो maintenance समय आपने एक ओल्टरनेटर नो लोड छे एने बीजा ने आपने मढे छे ए पूर्वठा ने आपने बंद करवो पड़तो न थी अन्याणे जे लोड जे ओल्टरनेटर माथी मड़े छे तो एने सतत पावर मड़े ये पावर मोँ त्या भंगाण नहीं था अने लोड आपन पूरे-पूरो चालू रहे से एना थी आपनी जे कैपिटल कोस्ट छे ये आपने ओची करी सकीए छे एक रिड्यूस कैपिटल कोस्ट मतलब एने कंटिनियूस सपलाई मड़े छे सपलाई माँ क्याई वच्छे भंगाण नथी परतू अने जे आजना जमानानी अंदर जे सउथी मोटो बेनिफिट छे के ओल्टरनेटर माँ जे लोड नी जरुरियाद छे ए लोड नी जरुरियाद प्रमाणे मेंटेननस वकते कोई फोल् मतलब के इन्धन नी पन आपने बचत करी शकीए छे इन्धन नी बचत थासे एटले आपना जे कोस्ट छे ए पन घटवानी छे मतलब के ओछा खर्चे तमें वधू पावर सपलाई मेट वी सको छो एना ती यहीनी कारेक्षमता पन वधे छे हने लोड ने पन पुरे-पुर कारेक्षमता उपर तमें काम करावी सको छो आप बधाज फाइदाने ध्यानमा राखी ने आपने ओल्टरनेटर नूँ सिंक्रोनाईजेशन करिये छी छेले हवे के आपने आज आपनू लेशन छे ए लेशन माथी आपने सू-सू फाइदो थयो आपने सू सेना वी से तमें माही थी मेड़ी तो पैरलल ओपरेशन करिये ओल्टरनेटर नू तो यनू ऐंलटरनेटर नू पैरलल ओपरेशन के विरीते थाए आखी जे सिस्टम छे ए सिस्टम ने तमे डेवलोप के विरीते चारी सको हो और तो सरुवात नी अंदर कोई पावर प्लांट मां उचो प्लांट माटे तमें जे इंस्टोलेशन नो एनो चार्ज छे ए बधा जे चार्ज ने तमें घटाडी सको छो इन धननी पन बचत करी शको छो अने वधारे फूल एफिसेंसी उपर आपने एनू काम करी शकीये छी है पसी बिजु आपने आलेशन नी अंदर जोईए के ओल्ट पालन सा माटे करवो जोईए के जेती करिने आपनु ओल्टर्णेटर छे आपना जे मंसिनरी शे बधी पूर्य पूरी सारी रिते आपन ने काम आपिश के पछीं ओल्टर्नेटर ने सिंक्रोनाइशिशन करवानी मेथाड़ो कि टली छे तो ए मेथाडों वी से आपने अभ ओल्टरनेटन ने पैरलल मा जुड़वा थे इसुसु फाइदा थाई छे अन्ने आ साथेज आजनुचे आपनुआ लेशन छे ए आई यां पूरू थाई छे कंई ए आई खड़ा है रखना है रख़ा है टिया रखना है